सेवा जोहार सगाजन। तो चलिए सगाजन, आज बात करने वाले हैं कि एक जनवरी, जिसे जिस दिन नया साल मनाया जाता है, उस दिन आदिवासियों के लिए वो काला दिवस क्यों है, क्या हुआ था उस दिन, फर्स्ट जनवरी को क्या हुआ था। एक जनवरी 1948 को खरसावां झारखंड हाट में पचास हजार से अधिक आदिवासियों की भीड़ पर उड़ीस उड़ीसा मिलिट्री पुलिस ने अंधाधुंध फायरिंग की थी, जिसमें कई आदिवासी मारे गए थे। आदिवासी खरसा आदिवासी खरसावां को उड़ीसा में विलय किए जाने का विरोध कर रहे थे। आदिवासी खरसावां को बिहार में शामिल करने की मांग कर रहे थे। आज़ाद भारत का यह सबसे बड़ा गोलीकांड माना जाता है। प्रत्यक्षदर्शियों एवं पुराने बुजुर्गों की माने तो एक जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को खरसावां हाट मैदान में हुए गोलीकांड स्वतंत्र भारत के इतिहास में एक काला अध्याय बन गया। स्वतंत्रता के बाद जब राज्यों का विलय जारी था तो बिहार व उड़ीसा में सरायकेला व खरसावां सहित अन्य क्षेत्रों के विलय को लेकर विरोधाभास व मंथन जारी था। ऐसे समय में ऐसे समय क्षेत्र के आदिवासी अपने को स्वतंत्र राज्य या प्रदेश में रखने की इच्छा जाहिर कर रहे थे। इसी पर सर्वसम्मति व आंदोलन को लेकर खरसावां हाट मैदान पर विशाल आम सभा एक जनवरी को रखी गई थी। तत्कालीन नेता जयपाल सिंह मुंडा सही समय पर सभा स्थल पर नहीं पहुंच पाए, जिससे भीड़ तितर बितर हो गई थी। बगल में ही खरसावां राजमहल की सुरक्षा में लगी उड़ीसा सरकार की फौज ने उन्हें रोकने का प्रयास किया। भाषाई नासमझी, संवादहीनता या सशस्त्र बलों की धैर्यहीनता, मामला कुछ भी रहा हो, आपसी विवाद बढ़ता गया। पुलिस ने गोलियां चलाना चलानी शुरू कर दी। इसमें कितने लोग मारे गए, कितने हताहत हुए, इसका सही रिकॉर्ड आज तक नहीं मिल पाया है। पुलिस ने भीड़ को घेर कर बिना कोई चेतावनी दिए निहत्थे थे उन लोगों पर गोलियां चलानी शुरू कर दी। पंद्रह मिनट में कई राउंड गोलियां चलाई गईं। खरसावां के इस ऐतिहासिक मैदान में एक कुआं था, भागने का कोई रास्ता नहीं था। कुछ लोग जान बचाने के लिए मैदान में मौजूद एकमात्र कुएं में कूद गए, पर देखते ही देखते वहां कुओं की कुआं भी लाशों से पड़ गया। गोली कांड के बाद जिन लाशों को उनके परिजन लेने आए, उन लाशों को उस कुएं में डाला गया और कुआं का मुंह बंद कर दिया गया, जहां पर शहीद स्मारक बनाया गया है। इसी स्मारक पर एक जनवरी पर पुष्प और तेल डालकर शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित किया जाता है।
हमें गोलीकांड या हत्याकांड शब्द सुनते ही जलियांवाला बाग याद आता है, जिसमें महज 2000 के आसपास लोग ही शहीद हुए थे, जबकि खरसावां गोलीकांड में शहीदों की संख्या पाँच गुनी अधिक थी, अर्थात दस हजार से ऊपर था। हमने स्कूलों में भी जलियांवाला बाग गोलीकांड के बारे में बहुत पढ़ा, इसलिए ये हमारे जहन में है। पर खरसावां गोलीकांड को किसी भी प्रकार किसी भी सरकार ने बच्चों के किताबी पाठ्यक्रम के रूप में प्रस्तुत करने की ज़रूरत नहीं समझी। क्यों? क्योंकि ये आदिवासियों से जुड़ा मामला है। आज के लिए बस इतना ही सगाजन। सादर सेवा जोहार। अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकॉन को दबा दीजिए ताकि हमारा नेक्स्ट वीडियो जब भी अपलोड हो और ऐसी वीडियो आप हमेशा पाने के लिए बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए।